Welcome to Nanak classes. दोस्तों, Nanak Classes के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज है 9 NOVEMBER और 9 NOVEMBER 2024 के जितने भी most important Rajasthan current affairs के क्वेश्चन बनते हैं आज हम उनका डिस्कस करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। आज हम पढ़ेंगे राजस्थान पुलिस का ऑपरेशन लाडली अभियान, बिट्स पिलानी पर साठ रुपए का स्मार्ट सिक्का जारी और Rajasthan textile and apparel policy 2024। पूरी विस्तृत चर्चा इस वीडियो के माध्यम से करेंगे और साथ में हम पढ़ेंगे राजस्थान सुजस सार, जो डेली सार संग्रह आता है उसका सार संग्रह पढ़ेंगे। डेली इस समय आपको क्लास मिलती है, अब सर्दी भी आ चुकी है तो एक दो दिनों में आपकी क्लास आठ बजकर पंद्रह मिनट पर अब इस प्रकार क्लास चलेगी। वीकली मंथली आपको क्लासें मिलती रहती है। रोज उठकर अपना एक टारगेट निर्धारित करें, उस टारगेट को प्राप्त करने के लिए जी जान लगानी है, क्योंकि अब अगर जी जान नहीं लगाई तो आप कभी नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि अगले इस, इस साल और अगले साल खूब सारी भर्तियां हैं। तो निश्चित सफलता के लिए हमें टाइम को, वो कहते हैं ना, समय को समय देना ही पड़ेगा तो हम कामयाबी होंगे। तो करें स्टार्ट। सभी प्यारे साथियों को प्यार भरा नमस्कार, गुड मॉर्निंग। सेशन की शुरुआत सबसे पहले कल के क्वेश्चनों के साथ। कल हमने पढ़ा नीति आयोग द्वारा शुरू किए गए जल उत्सव कार्यक्रम में राजस्थान के किस जिले का चयन किया गया है, तो हनुमानगढ़ के संगरिया ब्लॉक। गोवा में आयोजित आयरनमैन सेवेंटी पॉइंट थ्री इवेंट में अपनी कैटेगरी में तीसरा स्थान किसने प्राप्त किया? जयप्रकाश पूनिया ने। राजस्थान स्टूडियो को ग्लोबल रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड किस उपलब्धि के लिए प्रदान किया गया? तो भारत की अनुसूचित जनजाति की कलात्मक धरोहर को संरक्षित और बढ़ावा देने के लिए। मानसिक स्वास्थ्य और पोषण में सुधार के लिए किस संस्थाओं के बीच समझौता हुआ है? जयपुर रग्स और हैप्पीनेस फाउंडेशन के बीच। सताईसवीं अखिल भारतीय वन खेलकूद टूर्नामेंट में राजस्थान टीम ने क्रिकेट स्पर्धा में किस राज्य को आठ विकेट से हराकर कांस्य पदक जीता? कर्नाटक। और सुचित्रा हाड़ा ने गोवा में आयोजित किस प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता? दस metre air rifle S H one की श्रेणी में। ठीक है, तो ये थी कल की क्लास की रिवीजन। इसका जनवरी से दिसंबर 2024 में मिल गया और डेली, वीकली और मंथली इसमें टेस्ट मिल रहा है। ये टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लें और वीडियो कोर्स आपको कल OCTOBER Month के पूरे बूस्टर फैक्ट के साथ क्लास दो पार्टों में इसमें मिल चुकी है। तो Nanak Classes App डाउनलोड करके आप टेस्ट सीरीज और वीडियो कोर्स ले सकते हैं। तो करें स्टार्ट आज की क्लास। आज का पहला प्रश्न, ग्यारह NOVEMBER से सोलह NOVEMBER 2024 तक राजस्थान पुलिस ने बाल विवाह की रोकथाम के लिए कौन सा अभियान शुरू किया है? यानी कल से शुरू हो जाएगा, ग्यारह NOVEMBER परसों से शुरू हो जाएगा और सोलह NOVEMBER तक चलेगा। राजस्थान पुलिस ने बाल विवाह की रोकथाम के लिए कौन सा अभियान शुरू किया है? ऑपरेशन लाडली। कौन सा? ऑपरेशन लाडली चलेगा अभी ग्यारह से सोलह NOVEMBER को। ऑपरेशन लाडली, अब लाडली से पता है कि लाडली क्योंकि बाल विवाह है, जब लड़की की उम्र 18 साल और लड़के की 21 वर्ष हो जाएगी, उसके बाद जो शादी होती है वो मान्यता प्राप्त होती है, उससे पहले शादी की जाती है वो बाल विवाह की कैटेगरी में आती है। तो लाडली की जो शादी है वो अठारह अठारह वर्ष से बाद ही करनी है। तो राजस्थान पुलिस ने यह अभियान शुरू करने जा रही है। तो राजस्थान पुलिस बाल विवाह की रोकथाम के लिए ऑपरेशन लाडली अभियान 11 से नवंबर से 16 नवंबर तक चलाएगी। इस अभियान का मुख्य उद्देश्य राज्य में बाल विवाह की घटनाओं को रोकना है, खास करके 12 नवंबर को जब अबूझ सावे के कारण पारंपरिक रूप से बड़ी संख्या में शादियां होती है। इस दिन बाल विवाह होने की संभावना अधिक रहती है, जिसे रोकने के लिए यह विशेष अभियान शुरू किया गया है। और बाल विवाह एक सामाजिक कुप्रथा भी है, हालांकि लगभग अब हट चुकी है। कुछ एक ऐसे अभी भी समाज है जो पीछे चल रहे हैं, परंपरागत तरीके से रूढ़िवादित है, वो बहुत जगह ऐसा कारनामा कर देते हैं। उसको उसको भी रोकने के लिए ये विशेष अभियान शुरू किया गया है राजस्थान पुलिस द्वारा ऑपरेशन लाडली अभियान। कानूनी जागरूकता, पुलिस विवाह पुलिस बाल विवाह प्रसिद्ध अधिनियम 2006 के तहत 18 वर्ष से कम आयु की बालिका और 21 वर्ष से कम आयु के युवकों को बाल विवाह के बारे में जागरूक करेगी। इस अभियान का उद्देश्य समाज में बाल विवाह की प्रथा को समाप्त करना और बच्चों के अधिकारों की रक्षा करना है। कौशल भारत मिशन के तहत निम्न में से कहां वर्चुअल रियलिटी वीआर और मिक्स्ड रियलिटी एमआर में उत्कृष्टता केंद्रों की स्थापना की जाएगी? कौशल भारत मिशन के तहत कहां पे वर्चुअल रियलिटी और मिक्स्ड रियलिटी में उत्कृष्टता केंद्रों की स्थापना की जाएगी? अब ये क्वेश्चन इसलिए आया है क्योंकि हमारे राजस्थान का जोधपुर जिला शामिल है। तो देख लो जिसमें जोधपुर है इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है। हैदराबाद, बेंगलुरु, जोधपुर, चेन्नई और कानपुर के अंदर तीन और दो पांच शहरों के अंदर ये उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किए जाएंगे। राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थानों में पांच उत्कृष्टता केंद्रों की स्थापना। उद्देश्य कौशल विकास व उद्यम उद्यमशीलता मंत्रालय ने कौशल भारत मिशन के कर, के तहत कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई, वर्चुअल रियलिटी और मिक्स्ड रियलिटी में उत्कृष्टता केंद्र सेंटर फॉर एक्सीलेंस स्थापित करने की योजना बनाई है। पांच राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थानों नेशनल स्किल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में इन उत्कृष्टता केंद्रों की स्थापना की जाएगी, जो निम्न स्थानों पर है: एक हैदराबाद, एक बेंगलुरु, एक जोधपुर, एक चेन्नई और एक कानपुर। पांचों के पांचों याद रखना और हमारा जोधपुर जिला इसमें शामिल है, वो जरूर याद रखना। साझेदारी इस पहल के लिए मंत्रालय ने मेटा, जो फेसबुक की कंपनी है, के साथ 14 अक्टूबर 2024 को साझेदारी की घोषणा की। यह साझेदारी वर्चुअल रियलिटी और मिक्स्ड रियलिटी में उत्कृष्टता केंद्रों की स्थापना के लिए है। तो याद रखना अपने जोधपुर जिले को शामिल किया गया है, बाकी हैदराबाद, बेंगलुरु, जोधपुर, चेन्नई और कानपुर।
राजस्थान राज्य सरकार ने टेक्सटाइल उद्योग के लिए पहली बार किस पॉलिसी का ड्राफ्ट जारी किया है? राजस्थान सरकार ने टेक्सटाइल उद्योग के लिए यानी वस्त्र उद्योग के लिए पहली बार किस पॉलिसी का ड्राफ्ट जारी किया है? तो Rajasthan textile and apparel policy 2024, Rajasthan textile and apparel policy 2024 का ड्राफ्ट जारी कर दिया है। अब इसमें क्या प्रावधान है, क्या टारगेट रखा गया है, उसकी चर्चा करते हैं। तो Rajasthan textile and apparel policy 2024 का ड्राफ्ट जारी। उद्देश्य, राज्य सरकार ने पहली बार कपड़ा उद्योग के लिए एक अलग पॉलिसी लागू करने की दिशा में Rajasthan textile and apparel policy 2024 का ड्राफ्ट दो अक्टूबर 2024 में जारी किया। इस पॉलिसी का मुख्य उद्देश्य वर्ष दो हज़ार उनतीस तक टेक्सटाइल सेक्टर में 15,000 करोड़ का निवेश आकर्षित करना है और 2 लाख नए रोजगार उत्पन्न करना है। अब यहां से क्वेश्चन आएगा, लक्ष्य जो लिया जाता है ना कि कब तक, 2019 तक 15,000 करोड़ का निवेश करना और 2 लाख नए रोजगार उत्पन्न करना। कपड़ा उद्योग को प्रोत्साहन, इस पॉलिसी में राज्य सरकार ने कपड़ा उद्योग को प्रोत्साहित करने के लिए विभिन्न नए प्रावधान किए हैं ताकि उद्योग की वृद्धि को बढ़ावा मिल सके और राज्य में रोजगार के अवसरों में वृद्धि हो। जैसे अभी बजट 2024-25 के अंदर टेक्सटाइल पार्क भी कहाँ खोलने की घोषणा की है, भीलवाड़ा के अंदर खोलने की घोषणा की है। और कल ही मैंने बजट पढ़ाया था आपको पूरा टॉप सौ क्वेश्चन, उसके अंदर सारी मैंने बहुत सारे पार्क बताए थे। तो मुख्य लक्ष्य क्या हो गया, दो हज़ार उन्नीस उनतीस तक पंद्रह हजार करोड़ का निवेश और दो लाख नए रोजगार सृजित। ये आपको याद रखना है। सुप्रीम कोर्ट के हाल ही में दिशा निर्देशों के तहत राजस्थान में बाल विवाह पर रोक लगाने के लिए किस वर्ष तक काम किया जाएगा? ये लो भी, आज तो बाल विवाह सामाजिक कुप्रथा पर ही बातें चल रही है सारी। तो कब तक? 2030 तक। सुप्रीम कोर्ट के हाल ही में निर्देशों के तहत राजस्थान में बाल विवाह पर रोक लगाने के लिए किस वर्ष तक काम किया जाएगा? 2030 तक। हालांकि बहुत कम मामले राजस्थान के अंदर मिल रहे हैं, लेकिन फिर भी एकदम जड़ से खत्म करना है इस कुप्रथा को बाल विवाह वाली। सुप्रीम कोर्ट ने राजस्थान में 2030 तक बाल विवाह समाप्त करने के लिए काम कर रहे सिविल सोसाइटी संगठनों का एक महत्वपूर्ण बढ़ावा दिया है। मुख्य उद्देश्य बाल विवाह की प्रथा प्रभावी रूप से रोक लगाना। दिशा निर्देशों पर फोकस स्थानीय पंचायतों, स्कूल प्राधिकरणों और बाल संरक्षण अधिकारियों के जिम्मेदार ठहराने पर। ठीक है, जैसे अभी आपको पता है ग्राम पंचायत में अगर कोई बाल विवाह होता है तो उसका जिम्मेदार सरपंच को ठहराया जाएगा, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। राजस्थान में बाल विवाह के आंकड़े देखें तो एन एफ एच एस फाइव के अनुसार राजस्थान में 20 से 24 वर्ष की आयु की 25.4% महिलाएं 18 वर्ष की आयु से पहले विवाह कर चुकी है। मतलब आज जो 20-24 वर्ष के ना, वो कहती है कि लगभग 25.4% महिलाएं ऐसी है जिनकी शादी 18 वर्ष की आयु से पहले हो चुकी है। ये एन एफ एच एस।
की रिपोर्ट के अनुसार है। सिविल सोसाइटी संगठनों का सशक्तिकरण, just rights for children alliance जैसे संगठनों ने इस निर्णय को 2030 तक बाल विवाह खत्म करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम माना है। तो याद रखना कि 2030 तक बिल्कुल ही जड़ से ही खत्म हो जाए, एक भी मामला नहीं है। जैसे 2025 तक टीबी मुक्त करना है अगले साल तक, तो लगातार काम किया जा रहा है। तो इसी प्रकार इन पे काम होंगे और ये जो प्रथाएं हैं, सामाजिक कुप्रथाएं हैं, उनको जड़ से खत्म है कर दिया जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा साठ रुपए का स्मारक सिक्का किस संस्थान की 10 NOVEMBER 2024 के हीरक जयंती अवसर पर जारी किया जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है भी, ये है बिड़ला प्रौद्योगिकी व विज्ञान संस्थान, जिसको हम कहते हैं बिट्स पिलानी झुंझुनू, उसकी कल 60 साल स्थापना के पूरे हो चुके हैं। इस अवसर पर, इस हीरक, हीरक जयंती पर केंद्र सरकार द्वारा साठ रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया जाएगा। कितने रुपए का? साठ रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया जाएगा। ये आपके सामने। अब ये ऐसे नहीं होता ये साठ रुपए का सिक्का इनको जारी कर दिया और ये चलते हैं, प्रचलन में नहीं आते बाजार के अंदर, सिर्फ धरोहर होती है, ये समझ लो। तो बिट्स पिलानी की हीरक जयंती पर साठ रुपए का स्मारक सिक्का जारी। बिट्स पिलानी की हीरक जयंती साठ वर्ष के उपलक्ष्य में सिक्का जारी किया गया है। स्मारक सिक्के का डिजाइन कैसे है? तो बिट्स पिलानी की मुख्य इमारत का चित्र होगा एक तरफ, ठीक है, जिसके ऊपर हिंदी और नीचे अंग्रेजी में बिट्स पिलानी हीरक जयंती लिखा होगा। इमारत के नीचे उन्नीस सौ चौंसठ से दो हज़ार चौबीस अंकित होगा। मतलब ये है ना, ये देखो, ये इमारत दे दी और इस पे यहाँ सब कुछ लिखा होगा एक साइड। तो दूसरी साइड अशोक स्तंभ का चित्र होगा, साथ ही रुपए का चिन्ह होगा और मूल्य वर्ग साठ लिखा होगा। सिक्के के दाएं और बाएं भारत हिंदी और अंग्रेजी में लिखा होगा। ये देखो इंडिया भारत, ठीक है, साठ रुपए अशोक स्तंभ। दूसरी साइड है ये आगे। स्मारक सिक्के का वजन पैंतीस ग्राम होगा। स्मारक सिक्के का निर्माण स्थान कोलकाता टकसाल में ये बना और स्मारक सिक्के की घोषणा केंद्रीय वित्त मंत्रालय के आर्थिक कार्य विभाग ने चार NOVEMBER 2024 को इस सिक्के के संबंध में एक गजट सूचना जारी की थी। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। इससे पहले भी बहुत सारी और भी संस्थाएं हैं, उन पर भी इस प्रकार के सिक्के जारी हो चुके हैं, लेकिन राजस्थान के संदर्भ में बिरला प्रौद्योगिकी व विज्ञान संस्थान बिट्स पिलानी के बारे में याद रखना। बिट्स पिलानी की स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ को हुई थी। इस वर्ष संस्थान की साठवीं वर्षगांठ बनाई जाइए, जो दस NOVEMBER 2024 को कल बनाई जाएगी। उसी के उपलक्ष्य में केंद्र सरकार ने साठ रुपए का सिक्का जारी किया है। सुजस बुलेटिन, माइंस व पेट्रोलियम सेक्टर का राइजिंग राजस्थान प्री समिट, क्योंकि नौ से ग्यारह जो राइजिंग राजस्थान समिट होने जा रहा है उससे पहले जिलों के और विभागों के समिट समझौते होते जा रहे हैं। जैसे जयपुर, जयपुर ग्रामीण दूदू के लिए हो गया, इसके अलावा जोधपुर है वगैरह इनके हो गए, अजमेर के अंदर हो गया, ये देखो केकड़ी में हो गया, भीलवाड़ा में हो गया, और अभी उपचुनाव चल रहे हैं तो जब्त मामला जब्त किया जा रहा है। तो अब सारा बस इन्वेस्टमेंट ही इन्वेस्टमेंट चल रहा है।
टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना Nanak Classes और Nanak Classes शिव सर, ताकि आपको पीडीएफ लिंक कोई भी सूचना है वो प्राप्त होती रहे, ताकि आप हर चीज से अपडेट रहें। पिछले वीडियो का क्वेश्चन था, राजस्थान की चर्चित खिलाड़ी तनिष्क पटवा का संबंध किससे है? ये उदयपुर की तैराक है, उदयपुर की तैराक है। हाल ही में इन्होंने चीन के अंदर आयोजित बोट जो ड्रैगन विश्व कप है बोट वाली, उसके अंदर कांस्य पदक जीता, इसलिए चर्चा में आई। अब आपके लिए क्वेश्चन जिसका जवाब कमेंट में देना है, नीति आयोग द्वारा शुरू किए गए जल उत्सव कार्यक्रम में राजस्थान के किस ब्लॉक का चयन किया गया है? Sangriya block, Amer block, Gogunda block, Khetri block, ये सभी आपका गृह कार्य है, इसका जवाब दोगे। यस्टरडे डोज, भारत के सबसे बड़े सोलर पार्क का नाम बताइए जो राजस्थान में बड़ला फलोदी में है, चार फेज में स्थापित हो रहा है, बाईस सौ पैंतालीस मेगावाट इसकी क्षमता है। राजस्थान लघु उद्योग निगम राजसिको की स्थापना उन्नीस सौ इकसठ को हुई थी, कंपनी का दर्जा उन्नीस सौ पचहत्तर को मिला। राजस्थान का मिनी खजुराहो भंडदेवरा बारह है। उन्नीस सौ तीन में बिजोलिया के किसानों पर चंवरी कर किसने लगाया? कृष्ण सिंह ने। और उन्नीस सौ छह में उत्तराधिकारी कर तलवार बंधाई कर पृथ्वी सिंह ने लगाया। राजस्थान के प्रथम राज्यपाल गुरमुख निहाल सिंह और वर्तमान में कौन थे, अब कौन है? तो हरिबाबू किशन राव बागड़े। ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन में ये पहले गुरमुख निहाल सिंह, अब तक का सबसे लंबा कार्यकाल लगभग छह साल ये रहे थे। अब पांच क्वेश्चन और C T ten plus two exam में आए हुए क्वेश्चनों की लगातार चर्चा कर रहे हैं। कौन सी सभ्यता धूलकोट या ताम्रवती नगरी के नाम से प्रसिद्ध है? राजस्थान की सबसे लंबी नदी कौन सी है? राजस्थान में भारतीय हथकरघा हैंडलूम प्रौद्योगिकी संस्थान कहां पर स्थित है? राणा सांगा की मृत्यु के पश्चात मेवाड़ का शासक कौन बना था? और भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाती है? पांचों के जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। जाते जाते आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें। और, और सूचना मैं आपको बता देता हूँ, रीट एल वन वीडियो कोर्स, एक तो पात्रता का वीडियो कोर्स चल रहा है, टेस्ट सीरीज चल रही है, रीट एल वन मेंस की टेस्ट सीरीज चल रही है और रीट एल वन जीत आपकी घर बैठे तैयारी पूरा वीडियो कोर्स उपलब्ध है। नाम मात्र के चार्जेस पे आप इनका अध्ययन करें जिस भी विभाग की आप तैयारी कर रहे हैं। रीट पात्रता एल वन और एल टू के लिए कोई पंजाबी से सब्जेक्ट से तैयारी कर रहा है तो हमारी पुस्तक बाजार में उपलब्ध हो चुकी है। अस्सी पाँच सौ अस्सी बाईस डबल जीरो एक इस नंबर पे संपर्क करके आप कहीं भी हैं ऑल इंडिया आप सुविधा उपलब्ध है, डाक के माध्यम से आपके पास आ जाएगी। तो रीट पंजाबी की पुस्तक हमारी पहुंच चुकी है। और rpsc राजस्थान अध्ययन वस्तुनिष्ठ छः से बारह, बारह नवंबर से संपूर्ण राजस्थान में उपलब्ध होगी। इसके अलावा फर्स्ट ग्रेड की प्रश्न पत्र की टेस्ट सीरीज चल रही है, सेकंड ग्रेड के फर्स्ट पेपर की टेस्ट सीरीज चल रही है, आप ज्वाइन करें, मेहनत करें और टेस्ट सीरीज वीडियो कोर्स ये करंट के हैं ही। इसके अलावा टेलीग्राम ज्वाइन कर लें ताकि देखो पीडीएफ वगैरह सारी जो भी मैं आपको पढ़ाता हूँ ये मिल जाती है। और आप मेरा इंस्टाग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। देखो पढ़ाई, यूट्यूब, टेलीग्राम सब जगह आप मौज मस्ती डिमांड फ्रेश आप मेरे साथ भी जुड़ सकते हैं इंस्टाग्राम पे।
ठीक है, तो निरंतर मेहनत करो। आर एस प्री की करंट अफेयर्स की टेस्ट सीरीज चल रही है, लगातार आपको टेस्ट दिए जा रहे हैं। और हमारा राजस्थान rpsc 6 से 12 की चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज है, टेस्ट सीरीज भी है, वीडियो कोर्स वीडियो है यूट्यूब पे है और बुक आने वाली है। बस आप मेहनत कीजिए, संसाधन आपको इतने ज़्यादा घर बैठे उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। टेस्ट सीरीज चाहे आप कितना ही पढ़ लो, अगर आपने टेस्ट ज्वाइन नहीं किया है ना, बार बार अभ्यास नहीं किया है, तो परीक्षा में मात खा सकते हो। चलिए बार बार अध्ययन करें, एक टेस्ट सीरीज लेने के बाद कम से कम 3 बार उसको करें, कम से कम 3 बार करें, ऐसे नहीं एक बार ले ली फिर किसी और ले ली किसी और नहीं, एक टेस्ट सीरीज को 3 बार करो, शेड्यूल के अनुसार करो, जो क्वेश्चन गलत होता है उसको सही करने की कोशिश करो, फिर आपका सिलेक्शन निश्चित होगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।